मैप जरा दिखा देते हैं। ये जो ऑरेंज पार्ट आप देख रहे हैं, ये ऑरेंज पार्ट, ये एडवांसमेंट है। इससे एडवांसमेंट दिख रहा है उस सेना का जो आगे बढ़ रही है। रूस के कब्जे का जो दावा है, रूसी सेना की चढ़ाई है, वो हम आपको ऑरेंज में दिखा रहे हैं और पीले हिस्से में हम आपको दिखा रहे हैं रूस के कब्जे का जो दावा है अभी तक का। जल्दी से आपका कमेंट।
बिल्कुल।
वही जो हम लोग बात कर रहे थे, स्ट्रैटेजी यही है कि जो बॉर्डरिंग एरियाज है उस पर वो कर रहे हैं, बीच में नहीं घुस रहे।
देखिए, बिल्कुल स्ट्रैटेजी वही है, लेकिन हम सिर्फ इतना सा जो वेस्टर्न प्रोपेगेंडा है हम उससे इतने बचे हैं कि जो शुरू से कह रहे थे लोग, आज आठ दिन हो गए, पहले चार दिन तक किसी शहर पर कोई गंभीर हमला नहीं हुआ है, उन पर सिर्फ फायरिंग हुई है, उन पर सिर्फ उनके जो एलिमेंट्स हैं, प्रोपेगेंडा हुआ है, जो इंफॉर्मेशन वॉरफेयर की राजेश बात कर रहे हैं उसको सपोर्ट करने के लिए उनके जो इंट एलिमेंट्स हैं, जो उनके स्पेशल एलिमेंट्स हैं, उनको डाला गया है। और उसके बाद लड़ाई एक्चुअली में खारकीव पे, खेरसान पे और मारियोपोल पे और और अब अब वो ओमेगा वो अपना ओडेसा पे गई है।
जरा जूम इन करके ऐसे ऊपर से दिखाई।
तो ये उनकी बड़ी सोची समझी, और सुमी पे भी आज ही स्टार्ट हुआ है। तो रशिया जो है अपनी फोर्सेस को, हाँ,
ये उत्तरका तो वहीं पर है ना। अब अब हम कीव में जरा और क्लोज इन होकर आ गए, कीव पे क्लोज इन करके आ गए, रूसी सेना का नियंत्रण।
अब की की पे अब देखिए, क्योंकि क्योंकि ईस्ट से अगर नाइपर नदी के तरफ, जो नाइपर शहर है, निप्रो शहर है, जो पोल्टोवा है, जो नीचे आज लड़ाई चल रही है जरप्रिस्तो में, जर्जिया में, तो ये जब यहां फोर्सेस जाएंगी तो की पे बहुत प्रेशर पड़ेगा।
हाँ,
और मेरा मानना यह है, बिल्कुल कितना, कोई बात नहीं, तो ये देखिए इस पे बारी जब भी आएगी जब बिल्कुल जेलेंस्की जो है वेस्ट के उस पे और कोई जिद लगा बैठेंगे, वो नहीं होने वाला मेरे ख्याल में।
कितना बड़ा ये शहर है, ये भी इससे इससे साइज का भी अंदाजा लगता
ये सब शहर से जैसे वो आ रहा है, ईस्ट में उसका इंटरेस्ट है। और इन इस शहर पे देखिए, इस शहर पे जब ये कब्जा हो जाएगा, मेरा मानना यह है कि आज कुछ ना कुछ मैसेज जेलेंस्की को जाएगा।
राजेश, हाँ
मैं कई बार कह चुका हूं कि देखिए जो दो तीन शर्तें तो तय हो चुकी है कैसे रोल करेंगे, अब सिर्फ यह कि जेलेंस्की के फ्यूचर को कैसे डिटरमिन करें, वो कोर्ट बदल के यहीं रहेगा या वो चला जाएगा उसकी जगह कोई वो अपना नॉमिनी चाहता है या रशिया ही अपना नॉमिनी चाहता है। और अगर लड़ाई हुई तो देखिए चार पांच दिन इस पे बिल्डअप लगेंगे, छह सात दिन इस पे फायरिंग होएगी, फिर जाके इसको स्पेशलाइज फोर्सेस।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। और और जो टैंक टैंक्स वहां पर आ रहे हैं उन सबको रोकने के लिए जल्दी से राजेश अगर आप दिखा दें कि किस तरह से फ्रीडम स्क्वायर के इर्द गिर्द भी गौरव दिखा रहे थे कैसे बॉर्डर पर भी जो जहां से बेलारूस और अलग जगहों से रोड्स आ रही हैं वहां पर भी रोकने की कवायद है। तो यहां पर भी फ्रीडम स्क्वायर के आसपास अगर जो बैरिकेडिंग या अलग अलग चीजें टैंक्स को रोकने के लिए बनाई जा रही हैं, आप हमारे दर्शकों को जरा दिखा दें। राजेश
देखिए अंजना, मैं आपसे बात करता रहूंगा और मैं चल रहा हूं उस तरफ ताकि आपको नजदीक से दिखा सकूं, क्योंकि थोड़ा अंधेरा हो गया है अभी, दूर से आप साफ नहीं देख पाएंगी।
हम्म।
मैं कोशिश करता हूं थोड़ा नजदीक जाने का ताकि नजदीक जाके आपको दिखा सकूं।